My name is Deepa Jain and I am a qualified chartered accountant as well as a GST practitioner. तो चलिए आज हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। इस स्कीम की फुल फॉर्म है quarterly returns and monthly payments. ये स्कीम कब एप्लीकेबल हुई थी? ये स्कीम एप्लीकेबल हुई थी फर्स्ट जनवरी 2021 से। इस स्कीम को गवर्नमेंट क्यों लेकर आई? वो इसीलिए लेकर आई बिकॉज जब गवर्नमेंट ने जीएसटी लेकर आया था तो गवर्नमेंट ने ऐसा बोला था कि हम जीएसटी इसलिए ला रहे हैं ताकि आपकी जितनी भी कंप्लायंसेज, आपको different different type of taxes देने पड़ते हैं, इतनी सारी रिटर्न्स भरनी पड़ती है, आपके सब पास इतने सारे कंप्लायंसेज हैं, उन सबको ईजी करने के लिए हम जीएसटी लेकर आए। बट जैसा गवर्नमेंट ने बोला था वैसा नहीं हुआ। जीएसटी आने के बाद कंप्लायंसेज और बढ़ गई। वो इसीलिए बढ़ गई बिकॉज उन्होंने जो रिटर्न्स की कंप्लायंसेज रखी थी वो मंथली रखी थी। अब जो अगर छोटा सा असेसी है और वो रेगुलर स्कीम में रजिस्टर्ड है तो उसे हर महीने रिटर्न्स भरनी पड़ेगी और एक दिन भी अगर वो लेट हो जाता है तो उसे इंटरेस्ट भी देना है, लेट फीस भी देनी है, पेनल्टीज भी देनी है। तो ये जो बर्डन था ना असेसी पर, वो बहुत ही हैवी हो गया। तो असेसी की, टैक्स पेयर की परेशानी को देखते हुए गवर्नमेंट ने इस स्कीम को लॉन्च किया। इस स्कीम के पीछे गवर्नमेंट का बेसिक रीज़न यही था कि जो हर महीने आपको रिटर्न्स भरनी है वो आप मंथली ना भर के क्वार्टरली भरें। क्वार्टरली भरे भरेंगे तो हमें भी एक फैसिलिटी हो जाएगी कि हर महीने अपने को रिटर्न्स के लिए क्लाइंट किसी भी टैक्स कंसल्टेंट के पास नहीं जाना पड़ेगा। क्लियर? अब हम ये देखते हैं who is eligible for that scheme. इसका मतलब ये है कि कौन-कौन ऐसे पर्सन हैं जो इस स्कीम को ऑप्ट कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट ने बोला ऐसे टैक्स पेयर जिनका प्रीवियस प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में टर्नओवर अप टू फाइव करोड़ है वो इस स्कीम को यूज़ कर सकते हैं। इस स्कीम को यूज़ करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, हर क्वार्टर के स्टार्ट होने से पहले, जैसे आपका क्वार्टर अभी जुलाई अगस्त सितंबर चल रहा है तो जून मंथ में आपको ये सेलेक्ट करना पड़ेगा कि आप नेक्स्ट क्वार्टर में कौन सी स्कीम में जाना चाहते हैं, क्वार्टरली रिटर्न्स वाली स्कीम में जाना चाहते हैं या मंथली रिटर्न्स वाली स्कीम में जाना चाहते हैं। अगर आप एक क्वार्टर में जो जो स्कीम ऑप्ट कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए अप्रैल मई जून में आपने क्वार्टरली किया तो बाय डिफॉल्ट आपका जुलाई अगस्त सितंबर में भी क्वार्टरली जाएगा। बट अगर आप उसे मंथली में चेंज करना चाहते हैं तो आपको जीएसटी पोर्टल पे जाके उसको चेंज करना पड़ेगा। इस स्कीम में आपको रिटर्न्स मंथली भरना है बट टैक्स का पेमेंट आपका मंथली होगा। तो टैक्स का पेमेंट कैसे होगा, उसकी कैलकुलेशन कैसे होगी, गवर्नमेंट ने उसके लिए क्या-क्या चीज़ें प्रिस्क्राइब्ड कर रखी है, वो हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। So thank you, stay healthy and stay safe.